हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आर के और आज मैं आपको दिखाऊंगा कैसे हम airtel sim के पीयूके, जो airtel sim पे पीयूके लॉक लग जाता है उसको कैसे हम पता कर सकते हैं Jio Sim से। देखिए मेरे पास दो ही सिम है, एक airtel का और एक जियो का। अगर airtel के सिम पे लॉक लग जाता है puk code तो उसको आ, पता करने का एक तरीका है, airtel ही सिम उसके लिए ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। इस पर मैंने एक वीडियो बनाया, उसमें मैंने दिखाया कि कैसे airtel sim से airtel का puk लॉक जान सकते हैं। अब क्योंकि यहाँ पर मैं जो दिखाने वाला हूँ यहाँ पर सिर्फ एक ही सिम है हमारे पास airtel का, ठीक है, दूसरा सिम है नहीं, तो क्या करेंगे हम airtel के सिम का puk लॉक Jio Sim से पता करेंगे, ठीक है। और यहाँ पर बार बार गलत पिन कोड जो puk code है मत डालना, नहीं तो यहाँ पर ये देखिए एट डिजिट आ गए, ये कम होते जाएंगे और आपका सिम ब्लॉक हो जाएगा। दस ही चांस मिलते हैं यहाँ पर, ठीक है। तो इसको हम रख देते हैं साइड में और पहले हम पता कर लेते हैं airtel sim का puk लॉक। तो इसके लिए हमें एक नंबर डायल करना पड़ेगा। यहाँ पर डायलर में आएंगे, जैसे ही आप डायलर में आ जाते हो तो यहाँ पर airtel कस्टमर केयर का जो नंबर है वो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, इसको आप नोट कर लीजिए। इसको आप किसी भी सिम से यहाँ पर कॉल कर सकते हो। अगर आपके पास Jio Sim है तो Jio Sim से कॉल कर सकते हो airtel पर। कोई और बीएसएनएल वगैरह का सिम है, वी का सिम है, वोडाफोन आइडिया, तो उससे भी इसी नंबर पर कॉल कर सकते हो। ये airtel का कस्टमर केयर का नंबर है, ठीक है। तो इस पर चलिए कॉल करते हैं। तो कॉल करने के बाद ये आपसे लैंग्वेज चूज़ करने का ऑप्शन बोलेगा,
हिंदी के लिए तीन दबाएं।
तो यहाँ पर थ्री प्रेस करेंगे, हमें हिंदी में चाहिए।
अपने नए airtel नंबर का स्टेटस जानने के लिए एक दबाएं। और बाद में अपने दस अंकों का मोबाइल नंबर एंटर या दर्ज करें।
उसके बाद वन प्रेस करेंगे और अपना airtel नंबर डालेंगे। जिसका भी puk code पता करना है वो airtel नंबर यहाँ पर डाल देंगे।
आपके द्वारा एंटर या दर्ज किया गया मोबाइल नंबर है नौ सात। जारी रखने के लिए एक दबाएं या दो दबाएं।
उसके बाद एक प्रेस करना है नंबर डाल देने के बाद ये कंफर्म करने के लिए।
अपने खाते की शेष राशि और वैधता, अंतिम कटौती या पीयूके जानने के लिए एक दबाएं।
तो ये उसके बाद वन प्रेस करेंगे फिर से puk code जानने के लिए।
और अन्य बैलेंस और वैलिडिटी कैसे चेक करें ये जानने के लिए एक दबाएं। अपने हाल की कटौती को कैसे चेक करें ये जानने के लिए दो दबाएं। अपना पीयूके नंबर जानने के लिए तीन दबाएं।
तो तीन प्रेस करेंगे puk code जानने के लिए।
दोबारा सुनने के लिए शून्य दबाएं। यदि आप इसी नंबर के बारे में जानकारी चाहते हैं एक दबाएं। यदि आप किसी और नंबर के बारे में जान, कृपया अपनी जन्मतिथि D D M M Y Y Y Y format में दर्ज करें।
उसके बाद वन प्रेस करेंगे। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ सिलेक्ट करनी है, डालनी है यहाँ पर। पहले आपको डेट डालनी है, फिर मंथ, फिर ईयर, ठीक है। जी एट ज़ीरो फाइव नाइन।
कृपया चुने हुए।
आपका PUK number है नौ पाँच।
तो जैसे ही हमने डेट ऑफ बर्थ डाली, इसने हमें PUK code बता दिया है हमारे एयरटेल नंबर का। तो हमें PUK code पता चल गया है। चलिए अब दूसरे मोबाइल को यहाँ पर ले आते हैं और इसको ओपन करते हैं। तो हमें PUK code पता चल चुका है। अब चलिए यहाँ पर PUK code enter करते हैं और मैंने यहाँ पर एंटर कर दिया है PUK code जो भी वहाँ पे बताया गया था। PUK code जब यहाँ पर आप एंटर कर देते हो, यहाँ पर चेक मार्क का ऑप्शन रहेगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये बोलेगा डिज़ायर पिन कोड डालिए। तो यहाँ पर जो भी पिन रखना चाहते हो वन टू थ्री फोर फाइव ही रख लेते हैं और चेक मार्क पे क्लिक करते हैं। कंफर्म करने को बोल रहा है तो वन टू थ्री फोर फाइव फिर से रख देते हैं और चेक मार्क पे क्लिक कर देते हैं। देखिए हमारा सिम जो है यहाँ पर अनलॉक हो गया है, मोबाइल अनलॉक हो गया है। अब यहाँ पर अगर दोबारा से आप मोबाइल स्विच ऑफ करोगे तो यहाँ पर PUK code फिर से लग जाएगा। तो इसके लिए परमानेंटली इसको हमें हटाना पड़ेगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, सेटिंग्स पर जाएंगे मोबाइल की। मोबाइल की सेटिंग्स पर जाते हो तो यहाँ पर सर्च बार मिलता है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर लॉक सिम ऐसे डाल के यहाँ पर सर्च करोगे तो लॉक सिम कार्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। यहाँ पर ये इसे ऑफ़ करना होता है। अब यहाँ से सर्च बार से यहाँ पर लॉक सिम का ऑप्शन नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आइए। जैसे ही आप सेटिंग में आओगे, मैं दिखाता हूँ, सेटिंग जैसे ही ओपन करोगे तो यहाँ पर थोड़ा सा नीचे आओगे, पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का एक ऑप्शन मिलेगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद और थोड़ा सा नीचे आओगे, एक प्राइवेसी का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर देखिए प्राइवेसी पे जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा आपका एयरटेल सिम। यहाँ पर सिम लॉक का भी ऑप्शन रहता है, एयरटेल जहाँ पे लिखा होगा वहाँ पर क्लिक करिए। उसके बाद लॉक सिम कार्ड का ऑप्शन हम वहीं पे पहुँच गए हैं। इसको हम ऑफ करेंगे, यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये पिन डालने को बोलेगा, जो हमने one two three four five pin रखा था, वन टू थ्री फोर फाइव वही डाल देंगे, ओके करेंगे तो यहाँ पर ही ऑफ हो जाएगा। अब दोबारा आपका सी पी यू के कोड जो है दोबारा से कभी भी नहीं लगेगा। फिर भी कोई प्रॉब्लम आती है तो कमेंट बॉक्स में बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।